जिसलिया रोज की बात तो गलत हो सकती है अभी साड़े दस Бझ neighborhood खोला है अभी आपने साड़े-dस बजे खोला है क्यूं ऽरा everyक्त क्यों गाड़ी खराब हो गया था चाहाँ के लगबंग साड़े दस बज रहे हैं मैं एक पोस्ट आपिस के सामने खड़ा हूं दिखाए कहां कि यह पोस्ट आपिस है बसंतरा सब पोस्ट आपिस यहाँ पर अभी साड़े दस बजे लोगों की भीड जमा थी अभी देख से देड़ मिनट हुआ है यह पोस्ट ओफिस को खुलते हुए यह लोग यहां पर आकर हला कर रहे थे यह लोग यहां पर पोस्ट ओफिस में कुछ काम से आये थे लेकिन इनको गेट बंद मिला क्या कुछ हु कि लेकिन अधाकन से वेट कर रहे हैं अरजेंट काम था वाइप दो आवर लाए खाता खुल्वाने के लिए यहां बंद पर आवा था रोज का यह लोग है यह लोकल है हम लोग यहां लोग यहां तो कंजुमर है यहां थाल से जो दूचार दस दिन से पोस्ट मास्टर और सबसे पहली बात है चीज की एक समय सारनी निर्धारित की गई है कोई भी सतरकारी दफ्तर हो तो उसको साड़े 10 मजे से पहले खुलना होता है यहाँ पर साड़े 10 बत चुके है अभी यहाँ पर आकर लगबग दो आ हादा है कि मैं इस रास्ती से गुजर रहा था तो उनका कहिना है कि पुष्ट ओफिस दस बजे खुल जाना चाहिए लेकिन साधे दस बजे फुल रहा इसार कहा रहे आप वो यह कहा है कि रोज ऐसी चीजे हो रही है गलत बोल रहे है मैं इसे लिए blessed अभी साड़े 10 बजे कुला है अभी आपने चायद्ऌकान लीजिए पुछ लिए प्रफिस के काम से गया है रोज कितने बज़े आते हैं दस बज़े बाकि जो समस्या में थी यहां पर धीड़ी कट्था हुई ती यहां पर जो लोग जमा होए ते इनका कारण सिर्फ एक था कि हमारा पोस्ट आफिस मुख्य बाजार में हम लोग 9.30 बजे यहां पर आ जाते हैं परती दिन का ये नियम होता है कि पोस्ट आफिस का खुलने का समय साड़े 9 होता है लेकिन खुलता है साड़े 10 बजे के बाद आज ये चीज कैमरे में भी रिकॉर्ड हुई है कि यहां पर 10.30 बज क्या है तो उन्होंने का कि मेरी गाड़ी रास्ते में खराब हो गई थी यह इस्तिति है जारखंड के गोड़्डा जिला के मसंत्राइब परखंड के मुख्याले में पोस्ट आफिस की स्तिति साड़े 10 बजे खुलती है ग्रामीन आक्रोसित है होने की वज़ा बनती है क्योंकि उनको अपना डेरों काम होता है वो अपने काम के सिल्चले में यहां पर आते हैं इसलिए लोग हो हलाहां गमा यहां पर कर रहे हैं और कुछ आरो बैसर और कुछ कहेंगे आप लोग हैं कुछ देर में तो एक और सक्स मौझूद है आपकी क्या परिशान है इस पुस्टोपीस से मेरा वही था मेरा खाता उसमें लगए 20 दिन में को गुमाया गया फिर एक दिन हम तब बोले कि साथ हजार में आप सब इतना दिन गुमा रहे हैं जब आड़ाय लाग तिन कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो पढ़े लिखे नहीं है जिनको बोलना नहीं है रोज कितना दोरेंगे सार इस तरह की जगत कैसे हम सब खता खुलवाएंगे दूसरा नेक्स खता नहीं खुलवाएंगे सब बंद करवा देंगे जितना है क्या नाम है आपका रंजीत कुमार पॉष्ट ओफिस का समध मेरे बीच से जुड़ा हुआ है हम मान लीजे कि इनका निकासी है तो हम सब लाके दिये क्योंकि इनके बीच में तो हम खता हम खुलवाएं तो यहां तो काम होना अच्छी है ठीक है आपको अगर पाटी को बुलाना है तो उसका भी एक प्रोसेस ह होता है कि नहीं की आना होगा तब खुलेगा नहीं तो नहीं खुलेगा इसा तूरी होता है कि बीच में हम भी तो एक पॉष्ट ओपीस का कुट्टा है मेरे बज़े से तु खता खुल रहा है हम काम छोड़ देंगे मेरे पिछे 200 खता है सब बंद होगा नुकसान किसको नहीं सुनते हैं हम लोगों का कोई बेलूर नहीं है जो कि आज मार्केट का सब आदमी हम लोग प्याकरोस हैं तो हम लोग क्या करेंगे चलिए भाई पोष्ट ओपीस आके अपना बात कीजिए समने में हम लोगों में तो कोई कमी नहीं है अब जिम्मेदारी बनती है इस ड खूम कर क्यों जा रहे हैं इनका कहना है कि मैं ज्यादा जोर से बोलूंगा ज्यादा रौप दिखाऊंगा तब काम सुनते हैं अगर आप नॉर्मल बोलिएगा अगर आप साधारन तरीके से बात कीजेगा तो ये लोग हमें डाट कर भगा देते हैं ये हमारी एक भी नहीं सुनते हैं ये हालत है गोड़ा जिला के बसंतराय परकंड के परकंड मुख्याले की यहाँ पर एक पोस्ट ओफिस जो कि रोज के दिन लेट से खुलता है ये मेरा आरोप नहीं ये गरामिनों का आरोप है अभी मैं जब यहाँ पर आया तो मैंने भी यही पाया कि कैमरे में में ये चीज रिकॉर्ड हुआ है कि साड़े दस बजे के बाद ये पोस्ट ओफिस खुलती है उच अधिकारी से निवेदन रहेगा ध्यान दीजेगा महास है आपकी जिमेदारी बनती है लोग परिशान होते है ये पबलिक सर्व के लिए यहाँ पर को लागी अगर पबलि